तो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो इस वीडियो में हम लोग दोस्तों भारत के भूगोल के अंतर्गत पर्वतों के बारे में पढ़ेंगे तथा उनके प्रकार। तो दोस्तों इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया है जिसमें पर्वतों के बारे में बहुत ही विस्तार से समझाया है, तो उसको अगर आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। उसमें हमने सारे पर्वत कवर किए हैं। तो इस पर इसमें हम लोग दोस्तों इस वीडियो में पर्वतों के प्रकार के बारे में जानेंगे कि पर्वत कितने प्रकार के होते हैं और कौन से पर्वत किस श्रेणी में आते हैं, ठीक है। और बाकी पर्वत के बारे में हमने तो वीडियो पहले ही बना चुका है, उसको आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। इसमें हम लोग जानेंगे कि उनके प्रकार कौन कौन से हैं और कौन से पर्वत किस प्रकार के हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे दोस्तों पर्वतों का प्रकार देखा जाए तो मुख्य रूप से पर्वत चार प्रकार के हैं, जिनमें पहला है ब्लॉक पर्वत, दूसरा अवशिष्ट पर्वत, तीसरा संचित पर्वत और चौथा वलित पर्वत। यानी पर्वतों को इन चार श्रेणियों में रख सकते हैं, उनके बनावट के आधार पे या उत्पत्ति के आधार पे, ठीक है। तो चलिए इनको हम एक एक करके देख लेंगे। तो पहला है दोस्तों ब्लॉक पर्वत, यानी ब्लॉक पर्वत क्या है और ब्लॉक पर्वत के अंतर्गत कौन-कौन से पर्वत आते हैं, ठीक है। तो देखिए ब्लॉक पर्वत किसे कहा जाता है। ब्लॉक या अवरोधी पर्वतों का निर्माण तनाव या खिंचाव की शक्तियों द्वारा होता है। खिंचाव के कारण धरातलीय भागों में दरारें या भ्रंश पड़ जाते हैं, जिससे धरातल का कुछ भाग ऊपर उठ जाता है और कुछ भाग नीचे धंस जाता है। इस प्रकार दरारों के समीप ऊंचे उठे भाग को ब्लॉक पर्वत कहते हैं, ठीक है। अगर नहीं समझ पाए तो इसको हम समझा रहे हैं। देखिए जैसे इसका मतलब हम मान लेते हैं ऐसे ऐसे कोई वो है दोस्तों, मान लेते हैं पठार है या कोई स्थान है, तो क्या होता है कि इसमें से ऐसे मान लेते हैं ऐसे बीच में कुछ पार्ट ऐसे धंस जाता है और ऐसे कुछ उठा रहता है। तो इस तरह से जैसे ये वाला बीच है, इस ये वाला पार्ट जो बीच बीच का ये धंस गया और ये साइड वाला जो है ये उठा है। तो इसलिए इस तरह से पर्वतों का निर्माण बताया गया है। यानी कि पहले ऐसे होता है, ऐसे कोई चट्टान है तो इस तरह से, उसके बाद में ऐसे बीच का पार्ट जो ऐसे धंस गया, फिर ऐसे बीच का पार्ट धंस गया, तो इस तरह से पर्वतों का निर्माण बताया गया, मतलब ऐसे हुआ। तो ब्लॉक पर्वत के बारे में यही बताया कि ऐसे हुआ है, ठीक है। इसके उदाहरण देख सकते हैं कि इसके अंतर्गत कौन-कौन से पहाड़ आते हैं, जैसे वासजेस जो है फ्रांस में, ठीक है, वासजेस पर्वत जो है इसके अंतर्गत आता है, इसका उदाहरण है। ब्लैक फॉरेस्ट जो जर्मनी में है वो भी इसका उदाहरण है, ब्लॉक पर्वत है। और साल्ट रेंज जो पाकिस्तान में है वो भी ब्लॉक पर्वत के अंतर्गत ही आता है, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारे पर्वत आते हैं, बस इतना हमने उसको उदाहरण के लिए समझाने के लिए ले लिया है कि ब्लॉक पर्वत कौन-कौन से हैं और इनका निर्माण कैसे हुआ, ठीक है। तो अगला पर्वत देखते हैं।
तो देखिए दोस्तों, ये थोड़ा एग्जाम्पल हमने बनाया था ब्लॉक पर्वत का। देखिए जो तीर सिंबल है वो बता रहा है कि मतलब ये पार्ट जो है धंस गए और साइड साइड में जो ऊंचा स्थान है वो पर्वत बन गया, ठीक है। तो इस तरह से समझ सकते हैं, इसको हमने बनाया था वैसे समझने के लिए कि पहले ये एक चट्टान की तरह था, बाद में ये जो है भ्रंश इसका पार्ट जो है धंस गया नीचे और जो ऊपर उठा हुआ है वो पर्वत बन गया, ठीक है। चलिए अगला पर्वत देखते हैं। अगला अवशिष्ट पर्वत। अवशिष्ट पर्वत के बारे में जान लेते हैं। ये पर्वत चट्टानों के अपरदन के कारण बनते हैं, ठीक है। ये दोस्तों जब चट्टान है, ऐसे मान लेते हैं चट्टान है कोई, तो उसमें जब बीच बीच में ऐसे पार्ट कट जाता है, अपरदन हो जाता है, उसका टूट टाट जाता है, तो जहाँ जहाँ उठा होता है दोस्तों वो पर्वत बन जाता है। बाकी और साइड साइड में जो अपरदन हो जाता है, यानी जो कट जाता है, टूट जाता है किसी कारण से, तो वो पर्वत का निर्माण हो जाता है, उसको अवशिष्ट पर्वत कहा जाता है। इसके उदाहरण आप देख सकते हैं, जैसे विंध्याचल एवं सतपुड़ा, ठीक है, जो अपने भारत में है, जैसे विंध्याचल जो है मध्य प्रदेश में है, और नीलगिरी, पारसनाथ, राजमहल, गैसा एवं बूटे, ये दोस्तों अमेरिका का है। बाकी ये सब हैं, जैसे विंध्याचल एवं सतपुड़ा भारत का है, नीलगिरी, पारसनाथ, राजमहल, ये सब भारत के हैं, लेकिन गैसा एवं बूटे ये अमेरिका का उदाहरण है, ठीक है। ये अवशिष्ट पर्वत के अंतर्गत आते हैं। तो जैसे कि हमने बताया पर्वत चार प्रकार के होते हैं, आकृति के स्थान या निर्माण मतलब उत्पत्ति के आधार पे चार भागों में उसको बांट सकते हैं, जैसे उनका निर्माण हुआ है। अब अगला पर्वत देखते हैं, संचित पर्वत। तो संचित पर्वत के बारे में देखिए दोस्तों कहा गया है कि भूपटल पर मिट्टी, बालू, कंकर, पत्थर, लावा के एक स्थान पर जमा होने होते रहने के कारण बनने वाला पर्वत इसी श्रेणी में आता है। तो दोस्तों जैसे इनका कहना है संचित पर्वत क्या है, जैसे मान लेते हैं कोई स्थान है और ऐसे जैसे ये ज्वालामुखी है दोस्तों, तो जब ज्वालामुखी निकलता है तो ऐसे एक जगह पे इकट्ठा होते चला जाता है, ठीक है, तो वो पर्वत का निर्माण हो सकता है उससे। और जैसे मान लेते हैं बहुत जगह कहीं बालू जमा हुआ है, पत्थर जमा हुआ है, तो जमने से बहुत ही ऊंचा स्थान हो जाता है, तो उसको संचित पर्वत के नाम से जाना जाता है। जैसे ज्वालामुखी आप जानते होंगे कि ज्वालामुखी जब उद्गार होता है दोस्तों तो बहुत ही ऊंचे ऊंचे स्थान या पर्वतों का निर्माण कर देता है, ठीक है। जैसे इसे ज्वालामुखी होता है, जब इसके बीच से निकलता है ऐसे लावा, तो बहुत ज़्यादा जम जाता है दोस्तों, ऐसे इधर उधर फैल के, ठीक है, तो वो भी पर्वत का निर्माण करता है। इसके उदाहरण देख सकते हैं, रेगिस्तान में बने स्तूप। जैसे रेगिस्तान में आप देख सकते हैं कि ऊँचे ऊँचे जो स्तूप हैं वो भी पर्वत ही माने जाते हैं, तो वो संचित पर्वत के अंतर्गत आते हैं। बाकी बहुत जगह बहुत बड़े बड़े पत्थर इकट्ठा हो जाते हैं और वो जम जाते हैं तो भी पर्वत का निर्माण करते हैं, जिनको संचित पर्वत के नाम से जाना जाता है। अगला देखते हैं वलित पर्वत, ये लास्ट है चौथा। तो वलित पर्वत के बारे में देखिए, जैसे कहा गया है पृथ्वी की पृथ्वी की आंतरिक हलचलों के कारण परतदार शैलों में वलन पड़ते हैं। वलित परतदार शैलों के ऊपर उठने के परिणाम स्वरूप बनी पर्वत श्रेणियों को वलित पर्वत कहते हैं, ठीक है। तो इसका कहना का मतलब है दोस्तों, जैसे कि मान लेते हैं ऐसे कोई स्थान है, ठीक है। अब जैसे ही वलित पर्वत के बारे में बताया है तो ऐसे मान लेते हैं स्थान है, ठीक है। पृथ्वी की ये प्लेटें हैं, जब दोनों दोस्तों ऐसे इधर से आती हैं और इधर वाली इधर आती हैं, तो बीच का भाग जो है जब इधर से दबाव पड़ता है और इधर से, तो बीच का भाग जो है ऐसे उठ जाता है, ठीक है। तो ये पर्वत का निर्माण करता है, यानी इधर से और इधर से जब दबाव पड़ता है तो जो पृथ्वी का परत है ऐसे उठ जाता है, तो इसको नाम दे दिया गया है वलित पर्वत, ठीक है। और इसका उदाहरण देख सकते हैं आप, जैसे एशिया के हिमालय, यानी हिमालय का जो पर्वत है दोस्तों वलित पर्वत पर्वत के अंतर्गत ही आता है। यूरोप के आल्प्स, उत्तर अमेरिका के रॉकी और दक्षिण अमेरिका के एंडीज संसार के प्रमुख वलित पर्वत हैं, ठीक है। यानी वलित पर्वत पर्वत दोस्तों विश्व में या इंडिया में कहें तो बहुत ज़्यादा है। जैसे हिमालय आप देख सकते हैं, हिमालय भी वलित पर्वत के अंतर्गत आता है। और इसको आप थोड़ा ऐसे भी देख सकते हैं, देखिए इस फिगर में देखिए बनाया गया है, ये जो है ये पार्ट जो है ये पर्वत का निर्माण हुआ। कैसे हुआ, जैसे ये पृथ्वी है दोस्तों, तो इसमें बनाया है कि ऐसे प्लेट हैं और ऐसे जब दोनों आपस में ऐसे आके टकराती हैं, दबाव डालती हैं, तो बीच का पार्ट जो है ऐसे उठ जाता है। तो इस उठने की क्रिया को ही दोस्तों वलित पर्वत का नाम दिया गया है। आप इसमें देख सकते हैं, इसमें फिगर में ऐसे बनाया है ये कि इधर से एक प्लेट आ रही है पृथ्वी की और एक इधर से आ रही है, ठीक। तो जब दोनों ऐसे टकराती हैं तो बीच का पार्ट जो है ये ऐसे उठ जाता है, ठीक है। तो ये पर्वत का निर्माण करता है, तो इसी को वलित पर्वत नाम दिया गया है। तो दोस्तों यही थी कुछ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, और हाँ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बहुत मेहनत से वीडियो आप लोगों के लिए बनाते हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे अगले नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।